हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और class-12 physics में चैप्टर 6 चल रहा है और चैप्टर 6 का ये पार्ट 2 है। पार्ट 1 में हमने चुंबकीय फ्लक्स के बारे में चर्चा किया था, उसका बेसिक रूपरेखा बताया था। और कुछ बच्चे कहते हैं कि सर आप बेसिक पढ़ाइए, कुछ कहते हैं कि सर मोस्ट इंपॉर्टेंट कराइए। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आपको यदि मोस्ट पढ़ना है तो भैया मोस्ट पढ़ो, बेसिक पढ़ना तो बेसिक पढ़ो। दोनों टाइप के वीडियोज अपलोड होते हैं और वो प्लेलिस्ट में आपको क्रम से मिलेंगे। तो आप लोग जो भी प्रीवियस वीडियो नहीं देखे हैं उसे प्लेलिस्ट में जाइए और देखिए और समझिए, ताकि आप यदि जब बेसिक से पढ़ते हैं ना तो कोई भी क्वेश्चन समझ में आता है। जैसे आपको चुंबकीय फ्लक्स यदि समझ में आ गया होगा तो अब आपको ये विद्युत चुंबकीय प्रेरण का सिद्धांत समझ में आएगा। और आज फैरा-, फैराडे का जो भी, अ, चुंबकीय प्रेरण से संबंधित नियम था कि फैराडे ने किस प्रकार से चुंबकीय प्रेरण से नियम दिया, वो कैसे खोज किया, इसके बारे में हम यहाँ पे रूपरेखा चर्चा करेंगे। तब तो फिर आपसे बनेगा फैराडे का प्रथम और द्वितीय नियम। तो यहाँ पर हम सिर्फ चर्चा करने वाले विद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधित फैराडे का नियम, जो कि किस प्रकार से प्रायोगिक सिद्धांत उन्होंने समझाया। ठीक, तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इसके बेसिक के बारे में बात करें तो जैसा कि प्यारे बच्चों, इस, मतलब फैराडे के मन में एक विद्युत चुंबकीय प्रेरण से संबंधित कब ये बात आई, तो चूंकि आपको पता है कि जैसे मान लीजिए किसी भी कुंडली में जब हम धारा प्रवाहित करते हैं, किसी भी कुंडली में जब हम धारा प्रवाहित करते हैं तो उसके चारों ओर एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। तब फैराडे ने सोचा कि जब विद्युत क्षेत्र से चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो सकता है, चुंबकत्व का गुण उत्पन्न हो सकता है, तो ऐसा क्यों ना करें कि चुंबकीय क्षेत्र के कारण विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो जाए, विद्युत धारा बहने लगे। यानी विद्युत धारा के कारण जब चुंबकीय क्षेत्र यानी मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न हो सकता है, तब फैराडे ने सोचा कहीं ऐसा भी हो सकता है चुंबकीय क्षेत्र के कारण उसके अपोजिट विद्युत धारा बहने लगे। तो इसके प्रयोग के लिए उन्होंने अपने मतलब लैब में, जो लेबोरेटरी होता है मतलब प्रयोगशाला में, उन्होंने कई वर्षों तक उन्होंने प्रयास किया। अंत में उन्होंने है ना प्रयोग करते करते अचानक क्या हुआ कि वो मतलब एक प्रकार से लास्ट एक्सपेरिमेंट था, उन्होंने सोचा अब हम इस एक्सपेरिमेंट को नहीं करेंगे, ये इम्पॉसिबल है। और उन्होंने क्या किया कि पूरा का पूरा जो भी उपकरण था उसको फेंक दिया। और जब उपकरण को फेंका तो देखा कि कुछ विक्षेप हो रहा है। और जब विक्षेप देखा, जब विक्षेप देखा तब उसे पता चला कि हम इसी के लिए तो खोज कर रहे थे। कई वर्षों से उन्होंने केवल चुंबकीय क्षेत्र से चुंबकत्व के कारण धारा कैसे उत्पन्न की जा सकती है इस पर वो विचार विमर्श कर रहे थे कि भैया जब मान लीजिए परिपथ में लगा है धारा मापी कुंडली और उसमें यदि विक्षेप आ जाए तो विक्षेप आ गया मतलब धारा बह रही है। तो चुंबकीय, चुंबकीय क्षेत्र के प्रभाव के कारण, चुंबकत्व के कारण किसी भी परिनालिका या किसी धारावाही चालक तार पर यदि धारा उत्पन्न हो गई, विक्षेप हो गया, तो फिर उन्होंने खोज कर दिया। तब फिर उसको पुनः ने अपना पूरा उपकरण क्या किया, एकत्रित किया और पुनः उन्होंने खोज का प्रारंभ किया। समझ गए? कहने का मतलब जैसे पहले इन्होंने सोचा कि जब हम किसी चालक तार पर धारा प्रवाहित करते हैं तो डेफिनेटली चुंबकत्व का गुण उत्पन्न होता है, वो किसी न किसी को आकर्षित कर सकता है, चुंबकीय गुण उत्पन्न होता है।
इसको उन्होंने प्रायोगिक सत्यापन करने के लिए एक अपोजिट डायरेक्शन में सोचा। जब धारा के कारण चुंबकत्व क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है तब चुंबकीय क्षेत्र के कारण या चुंबक के कारण किसी परिनालिका या किसी धारावाही चालक पर धारा भी उत्पन्न हो सकता है, इसलिए उन्होंने अपने प्रयोग में ये बताया। फिर क्रम क्रम से प्रयोग किया और फिर यहाँ पर थोड़ा सा विद्युत चुंबकीय प्रेरण आप समझ लें। इसके बाद हम इनका पूरा प्रायोगिक सिद्धांत समझाते हैं कि जब कभी तार के एक बंद लूप और एक चुंबक के बीच आपेक्षिक गति होती है तो उस बंद लूप में विद्युत धारा बहने लगती है। इस धारा को प्रेरित धारा कहते हैं और जिस विद्युत वाहक बल के कारण प्रेरित धारा प्रवाहित होती है उसे प्रेरित विद्युत वाहक बल कहते हैं और इस परिघटना को विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। जैसे यहाँ पर मैं एक आपको चुंबक बनाकर दिखाऊंगा कि एक आपके पास चुंबक है, मान के चलते हैं ये आपके पास एक चुंबक है, यहाँ पे एन ध्रुव है, यहाँ पे एस ध्रुव है और इस चुंबक के पास एक कुंडली है, इस चुंबक के पास एक कुंडली है। कुंडली में प्यारे बच्चों एक गैल्वेनोमीटर लगा हुआ है विक्षेप के लिए, कुंजी लगाने की जरूरत नहीं है लेकिन हमने लगा दिया, ठीक। अब जब ये चुंबक कुंडली के या तो पास आएगा या तो दूर जाएगा तो यहां से बल रेखा निकलती है, है ना, ऐसे बल रेखा निकलती है और इन बल रेखाओं के कारण, ये चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के कारण पास रखे कुंडली में क्या होती है, धारा बहने लगती है। जैसे इधर से धारा बह रही है इस डायरेक्शन में, तो इस धारा को प्रेरित धारा कहते हैं और ये जो संपूर्ण घटना है वो विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहलाता है। यानी चुंबकत्व के प्रभाव के कारण धारा उत्पन्न हो जाना ही विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहलाता है। फिर से क्या कहा, जब हम किसी एक बंद लूप, ये बंद लूप है, है ना, और एक चुंबक के बीच आपेक्षिक गति, या कि मान लीजिए चुंबक को दूर ले जाएं, चुंबक को पास लाएं, है ना, चुंबक को स्थिर करें, तब कहीं ना कहीं इसके फ्लक्स में परिवर्तन होगा, यानी चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में परिवर्तन होगा। और जब चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में परिवर्तन होगा तो धारा के मान में परिवर्तन होगा, उस धारा को प्रेरित धारा कहते हैं। और ये जो संपूर्ण परिघटना है, जो संपूर्ण घटना प्यारे बच्चों, वो कहलाता है विद्युत चुंबकीय प्रेरण। क्लियर? तो चुंबक और कुंडली के बीच आपेक्षिक गति के कारण कुंडली में धारा बहना जो घटना है वो विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहलाता है। परिभाषा लिख लें। इसके बाद हम फैराडे की जो भी आपका नियम है विद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधी क्रम क्रम से आपको बताएंगे, प्रयोगिक वन, प्रयोग टू। तो आप लोगों को जैसे जैसे मैं बताते चलूंगा आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप लिखना है। तो एक बार आप फिर से इस परिभाषा को समझ लें कि जब कभी तार के एक बंद लूप और एक विद्युत चुंबक के बीच अपेक्षित गति होती है तो बंद लूप में विद्युत धारा बहने लगती है। इस धारा को प्रेरित धारा और जिस विद्युत वाहक बल के कारण प्रेरित धारा प्रवाहित होती है उसे प्रेरित विद्युत वाहक बल कहते हैं और यह परिघटना विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहलाता है।
तो अब सबसे पहले फैराडे के नियम में प्यारे बच्चों थोड़ा सा आपको समझना है कि इन्होंने मुख्य रूप से दो प्रयोग किया, फर्स्ट प्रयोग और सेकेंड प्रयोग। तो प्रयोग दोनों को समझेंगे, थोड़ा सा आप समझने की कोशिश करेंगे। मेन प्रयोग पहला ही है जो कि आपको जानना बहुत जरूरी है। जैसे सबसे पहले उन्होंने क्या ले लिया कि एक चुंबक लिया। जैसे हमारे पास एक ये एन चुम-, एन एस ध्रुव का चुंबक है, यहाँ पर एक साइड एन ध्रुव है प्यारे बच्चों और एक साइड एस ध्रुव है। अब इस चुंबक के बीच, ए, मतलब पास ही एक कुंडली रखा, एक कुंडली यहाँ पर, यहाँ पर बना देता हूँ कुंडली छोटा सा। इस चुंबक के पास एक कुंडली है, ये कुंडली है प्यारे बच्चों, ठीक है, ये कुंडली है, मान के चलते हैं कुंडली है ऐसा करके, ये कुंडली है, ठीक। अब क्या होगा कि जब चुंबक और कुंडली के बीच आपेक्षिक गति होगी तो इसमें विक्षेप होगा। विक्षेप कहाँ होगा, इसके लिए यहाँ पर एक चालक तार जोड़ा गया कुंडली के साथ और चालक तार में गैल्वेनोमीटर जोड़ दिया गया विक्षेप को पता करने के लिए, ठीक। ये तो डायरेक्शन जो है धारा की दिशा सॉरी ऐसी होती है, ठीक। इसके बाद यहाँ पर जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं यहाँ से निकलेंगी और यहाँ से निकलेंगी और ऐसे चलेंगी, ऐसे, मतलब ऐसे चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं निकलेंगी, ठीक। ये चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एन ध्रुव से निकलती हैं। देखिएगा अभी केवल हम क्षण चुंबक में एन ध्रुव के साथ क्रियाकलाप कर रहे हैं, क्योंकि ये किसने बताया, फैराडे ने बताया। सबसे पहले उन्होंने क्या ले लिया, एक आपके पास विद्युत तांबे की तार की एक कुंडली ले ली और एक चुंबक ले ली। उसको इस प्रकार व्यवस्थित किया कि इस कुंडली के साथ एक गैल्वेनोमीटर जोड़ दिया, गैल्वेनोमीटर धारामापी, तभी ना पता चलेगा विक्षेप हो रहा कि नहीं। फिर देखा कि, कि जब चुंबक एन ध्रुव को, चुंबक के एन ध्रुव को समझने की कोशिश करेंगे, जब चुंबक के एन ध्रुव को कुंडली के पास लाते हैं तो धारा मापी में है ना एक विक्षेप उत्पन्न होता है। पहला उन्होंने क्या देखा, जब एन ध्रुव को पास लाते हैं, किसके, इस कुंडली के एन ध्रुव को, मतलब कुंडली के पास लाते हैं, चुंबक के एन ध्रुव को कुंडली के पास लाते हैं तो धारामापी की एक दिशा में विक्षेप होता है। लेकिन वहीं यदि, यदि इस कुंडली को और चुंबक के बीच आपेक्षिक गति बंद कर दें, चुंबक को रोक दें, मतलब एक आपके पास यहाँ पे एक चुंबक है और प्यारे बच्चों चुंबक को यदि रोक दें, यहाँ पे एक कुंडली है, सिर्फ नॉर्मल तरीके से बता रहा हूं मैं, ये कुंडली है, यदि चुंबक को रोक दिया जाए, चुंबक को रोक दिया जाए तो इसमें जो गैल्वेनोमीटर लगा है वो बिल्कुल रुक जाता है ऐसा।
ये जी जो है केवल रुक जाता है। समझने की कोशिश करेंगे कि फैराडे ने क्या-क्या बताया। फैराडे ने कहा कि जब कुंडली के पास हम एन ध्रुव को लाते हैं तो धारा मापी में यानी जी में एक प्रकार से विक्षेप होता है, लेकिन वहीं पे जब इस एन ध्रुव को रोक देते हैं, स्थिर कर देते हैं, स्थिर कर देते हैं, तो जो धारा की दिशा, तो भैया मान लीजिए धारा इधर से बह रही थी तो ये इधर आएगी, तो ये इधर जाएगी, ऐसे और ऐसे। लेकिन जब इसमें हम क्या कर दिए कि चुंबक को रोक दिए, स्थिर कर दिए, तब इस पर फिर कोई धारा प्रवाहित नहीं होगी, कोई विक्षेप नहीं होगी, विक्षेप शून्य की स्थिति में आ जाएगी। पहला इस कंडीशन उन्होंने क्या कहा, जब एन को पास लाए, एन को पास लाए तो जो आपका धारा मापी जुड़ा हुआ है, गैल्वेनोमीटर जुड़ा हुआ है, इसमें एक, एक दिशा में विक्षेप होता है। लेकिन वहीं पे यदि इस चुंबक को रोक दें, यदि इस चुंबक को रोक दे प्यारे बच्चों, तब इसमें धारा प्रवाहित होना बंद हो जाता है। अब तीसरा कंडीशन इसमें यह है कि आपके पास क्षण चुंबक है, ये पहला कंडीशन था, ये दूसरा कंडीशन उन्होंने कहा। तीसरा कंडीशन कहा कि आपके पास क्षण चुंबक है एन और एस, ठीक, और आपके पास एक कुंडली है, आपके पास एक, आपके पास एक कुंडली है। अब कुंडली से जब हम चुंबक को दूर ले जाएँगे, दूर ले जाएँगे, जी हाँ दूर ले जाएँगे प्यारे बच्चों, यहाँ पे एक जुड़ा हुआ है क्या, गैल्वेनोमीटर, तो इसके विक्षेप की दिशा बदल जाती है। विक्षेप अभी इधर था तो विक्षेप इधर हो जाएगा और साथ में धारा की भी दिशा बदल जाएगी। धारा देख लीजिए इधर था तो ये धारा की दिशा भी बदल जाती है। अब ये धारा नीचे की ओर इसमें था तो धारा ऊपर की ओर हो गई। पहला कंडीशन ये था, किसने बताया, फैराडे ने बताया, अपन ने नहीं बता रहे, केवल फैराडे के सिद्धांत के अनुसार कि जब एनएस चुंबक में से एन ध्रुव को पास लाते हैं तो एक दिशा में विक्षेप होता है, लेकिन वहीं पे यदि चुंबक को रोक देते हैं तो विक्षेप कम हो जाता है, विक्षेप बंद हो जाता है, ठीक है, विक्षेप बंद हो जाता है। और फिर यदि उसी एन ध्रुव को हम दूर ले जाएँगे, उसी एन ध्रुव को हम दूर ले जाएँगे प्यारे बच्चों, तब जो धारा मापी में विक्षेप है वो विपरीत दिशा में होने लगती है। जो एन ध्रुव के अपेक्षा जो भी था फर्स्ट स्टेज में, वो पहले प्रयोग से विपरीत दिशा में होने लगता है। विक्षेप होता है किंतु विपरीत दिशा में होने लगता है। ये हो गया, ये प्रायोगिक है उनका प्रयोग, फैराडे ने अपने नियम में प्रयोग में समझाया ये चीज, इसलिए मैं आपको समझा रहा हूं। फिर इसने क्या किया, यही प्रयोग एस ध्रुव के साथ किया, एस ध्रुव के साथ, एस ध्रुव, बस धारा बदल, धारा की दिशा बदल जाएगी। एस ध्रुव कैसे, जैसे उन्होंने एक चुंबक ले लिया, ये चुंबक ले लिया। अब उन्होंने क्या कोशिश ये किया कि जैसे हमने एन और एस किया था उसी प्रकार से हम एस के साथ करें।
तो ये कुंडली बना ली उन्होंने, और ये कुंडली कई चालक तार के मतलब कई फेरों से मिलकर बनी हुई, जरूरी नहीं कि एक ही फेरे हैं। अब यहां से प्यारे बच्चों ये जो क्षेत्र रेखाएं ये अंदर की ओर चलेंगी, ये बाहर की ओर नहीं चलेंगी, एन से निकलती हैं और एस में प्रवेश करती हैं। तो ये देखिए इसमें जो विक्षेप होगा थोड़ा सा अपोजिट होगा। इसमें देखिए जब ये बाहर की ओर जा रहे थे तो दिशा नीचे की ओर था, अब इसमें जब बाहर की ओर अंदर की ओर जा रहा है तो दिशा ऊपर की ओर हो गया, ठीक है। और इसमें भी कुंडली में विक्षेप होगा, कुंडली में विक्षेप होगा, इसमें भी गैल्वेनोमीटर हम जोड़ के रखेंगे, लेकिन ये जो है थोड़ा सा विपरीत होगा प्यारे बच्चों, ऐसा होगा, ऐसा इधर होगा, ठीक है। तो उन्होंने देखा कि जैसे एन ध्रुव को पास ला रहे हैं तब पर भी विक्षेप होता है, यदि प्रयोग में एस ध्रुव को कुंडली के पास लाते हैं या दूर ला जा, दूर ले जाते हैं तब पर भी कुंडली में विक्षेप होता है, ठीक है। किंतु जो भी विक्षेप होता है वो एन ध्रुव की अपेक्षा विपरीत दिशा में होता है। चीजें समझ गए भैया कि जब हमने एन ध्रुव को लाया तब कुंडली में विक्षेप हुआ, चुंबक को स्थिर कर दिया, कुंडली में विक्षेप होना बंद हो गया, लेकिन पुनः एन ध्रुव को दूर ले गए तो कुंडली में विक्षेप हुआ। इसी प्रकार प्यारे बच्चों उन्होंने कहा कि यदि हम एस ध्रुव को पास लाएं, एस ध्रुव को पास लाएं तब पर भी कुंडली में विक्षेप होगा, प्रवाहित, चालक तार में धारा प्रवाहित होगी, किंतु जो भी विक्षेप होगा वो एन, एन ध्रुव की अपेक्षा विपरीत होगा। समझ गए। अगला आपको टॉपिक लिखना है, अगला पॉइंट मतलब लिखना है कि चुंबक को धीरे धीरे चलाने में विक्षेप का मान कम होता है। यानी ये चुंबक जैसे एनएस चुंबक है, आपके पास दंड चुंबक है, इसको यदि हम धीरे धीरे लाएं, हम धीरे धीरे लाएं तो विक्षेप की भी वैल्यू धीरे धीरे घटेगी बढ़ेगी, ठीक है। लेकिन तेजी से यदि चुंबक को लाएं तो विक्षेप भी तेजी से होगा, अधिक विक्षेप होगा, ठीक है। और कहा गया यदि चुंबक को हम स्थिर रख दें और कुंडली को चलाएं तब पर भी धारा मापी में विक्षेप होगा। कुल मिलाकर के चाहे आप कुंडली को चलाएं या कि आप चुंबक को चलाएं, कुंडली को पास लाएं या तो चुंबक को पास लाएं, चुंबक को दूर ले जाएं या कुंडली को दूर ले जाएं, तब पर भी विक्षेप होगा। इसमें ऐसा नहीं है कि चुंबक को ही हम पास लाएंगे। उन्होंने दोनों चीज प्रयोग किया भैया, अपने लैब में लगभग 10 से 12 साल तक उन्होंने प्रयोग में अध्ययन किया, लेकिन कुछ निष्कर्ष ही नहीं निकल रहा था, लेकिन फिर भी वो कभी हार नहीं माने। तब आज आप ये चुंबकीय प्रेरण का सिद्धांत पढ़ रहे हो। यदि वो हार मान लेते, आज 3 बार आप पढ़ लेते हो नहीं बनता तो हार मान लेते हो, लेकिन उन्होंने 12 साल प्रयोग किया, ऐसा माना जाता है, ऐसा लिखा हुआ पढ़ा जाता है, आप गूगल में सर्च करेंगे आपको पूरा हिस्ट्री मिलेगा। तो लगभग 12 वर्षों तक उन्होंने अध्ययन किया और अंत में उन्होंने फेंक दिया कि भैया टूट फूट जाए अब नहीं करना है, अंतिम में उसको विक्षेप मिल गया। तो यही कंडीशन होता है, इंसान जब तक कभी-कभी अपने अंतिम लक्ष्य के कगार पर पहुंच जाता है फिर उस स्थिति को छोड़ देता है। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, अपने यदि रास्ते पर चल रहे हो तो उस रास्ते को पकड़े रहो, है ना, ताकि आप उस पर सक्सेस हो जाओ। तो उन्होंने क्या कहा कि भैया यदि तेजी से चुंबक लाओगे तो तेजी से विक्षेप होगा, यदि धीरे धीरे लाओगे तेजी से विक्षेप होगा, चाहे आप कुंडली को चलाओ या तो चुंबक को चलाओ, दोनों में विक्षेप होगा, ठीक है। और अगला था चुंबक और कुंडली के मध्य अवेक्षिक गति होने पर ही धारा मापी में विक्षेप होती है। यदि भैया गति नहीं होगा तो धारा मापी में विक्षेप नहीं हो सकता।
ठीक है। और कहा यदि चुंबक कमजोर है तो विक्षेप कम होता है, किंतु यदि चुंबक मजबूत है तो विक्षेप अधिक होता है। ये जो प्रयोग पहला है ना, यही आपका काम का चीज है, यही आपका काम का चीज है। प्रयोग पहला, फैराडे की व्याख्या, प्रयोग जो पहला है यही काम की चीज है, इसी को आपको जरूरी है समझना। और अगले हम वीडियो में आपको प्रोवाइड कराएंगे फैराडे की विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम, जिसमें फैराडे का प्रथम नियम और फैराडे का द्वितीय नियम, गणितीय व्याख्या जो कि पेपर में पूछा जाता है, तो उसको हम अगले वीडियो में चर्चा करेंगे प्यारे बच्चों। फिर लेंज का नियम भी आपको समझाएंगे। तो ऐसे हम वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। आप लोग बस है ना अच्छे से तैयार करते चलें और अच्छा लगे तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।